आज वर्ल्ड ओस्टियोपोरोसिस डे है डबलू एचो ने 20 अक्टूबर को वर्ल्ड ओस्टियोपोरोसिस डे डिक्लियर किया है यह प्रथमवार 1994 में अपने अस्तित्व में आया मैं डॉक्टर मनोज कुमार चौधरी सीनियर और्थोपेडिक सर्जन और बिहार और्थोपेडिक एसोशेशन का प्रेसिडन्ट होने के नाते इस दिन को मनाने के लिए आप लोगों से आग्रह कर रहा हूँ 1994 में यह दिवस पहली बर मनाया गया और 1999 में इस दिवस को मनाने के लिए डबलू एचो ने हर वर्स एक थीम दिया और उस थीम के अंतरगत सारे कारिक्रम दुनिया भर में किये जाते हैं सवाल उठता है कि ऑस्ट्विअ्स है क्या यह इस अगर है तो निष्च्चप रूप से ऑस्ट्यो परसिश भी कोई चीज है Osteoporosis हमारे जीवन में एक सामान्य घटना है ये धीरे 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 हड़ियों का च्छय करता जाता है उसका च्छरण होता जाता है और लोगों को मालूम भी नहीं होता है इसलिए इसे silent epidemic के तौर पर देखा जाता है दुनिया भर में जितनी भी म्मारियां हैं उसमें अगर osteoarthritis यानि जोडों के दर्द को छोड़ दिया जाए तो ये osteoporosis सबसे उपर में होगा जो आम लोगों को परिशानी में डालता रहता है ये दूसरे नंबर पर है osteoporosis का मतलब होता है हड़ियों का कमजोर हो जाना है आम तोर पर हम लोग सोचते हैं कि हड़ियां कैलसियम की बनी भी होती है ऐसा सच नहीं है अगर हम किसी पिलर को देखें तो उसके भीतर केवल सीमेंट नहीं होता है उसमें चीमेंट होता है उसमें बालू होता है उसमें पानी होता है छरी होती है और लोहे की जाली होती है उसी तरह हड़ियों में भी प्रोटीन की जाली होती है जिसके अंदर में कैलसियम और अधर मिनरल्स उसमें डिपोजिट होते हैं उसमें जमा रहते हैं और इस तरह से हड़ियों की समर्चना होती है दीरे दीरे प्रोटीन की कमी से और मिनरल्स की कमी से ये हड़ियां कमजोर होती जाती है और अगर एक यूनिट मास को हम लोग देखें कि उसमें कितना प्रोटीन कमी हो गया है तो ये पता चलेगा कि हमारे हड़ियों का छरण कितना हुआ है केल्सियम की कमी भी उसमें सहयोग देती है विटामिन डी की कमी सहयोग देती है और मुख्यता प्रोटीन की मात्रा अगर कम हो जाए हड़ी में तो ये जल्दी जल्दी सबसे पहले तो यह हम लोग जाने कि ऑस्टियोपरोसिस कब हो रहा है कैसे हो रहा है और इसमें क्या क्या चीजें हैं जो सहयोग करती हैं पचास औरतों में पैटालेस साल के उम्र के बाद और मर्द में साट साल के उम्र के बाद हड़ियां कमजोर होती जाती है जब मेनोपाज हो जाता है जब उनका मासिक रुख जाता है तो उसके कमज़ों ने का और भी कई कारण है और खास तोर से और इसमें शिकार होती हैं अगर हम देखेंगे डाटा देखेंगे तो पायेंगे कि तीन में से एक और जरूर ऑस्ट्योप्रोसिस संक्रमित हैं और पांच में से एक मर्द है यानि मर्द इसके चकर में कम पढ़ते हैं और ज़्यादा पड़ती हैं और इसका कारण क्या है इसका कारण है हमारा हमारी सामाजिक सलचना आप अगर देखेंगे तो जो हमारे हां उम्रदार लोग हो जाते हैं उनके खान पारन पर ज्यादा ध्यान नहीं होता है और तो सबसे अंत में खाती हैं और अगर परिवार में दूढ आया है तोहले बश्यों को मिलेगा और कमाले होले मर्दों को मिलेगा तब ऑरतों को मिलेगा लाश्ट में हमारे बुढ़ी और आए तो उनको चाय मिल पाएगा उससे जादा कुछ नहीं मिलेगा खानपन में भी ऐसा ही होगा डाल ऐसा ही होगा सब्जी आएसे ही होंगी और भी चीजें जो मिलने की उमीद होती है मर्द और बच्चों को वह उन्हें मिल नहीं पाएगा तो यह लाई-लाज नहीं है इसलिए लाई-लाज नहीं है कि अगर हम इस पर ध्यान देंगे अगर हम अपने घर के जितने भी सदस्टे हैं उनके खान पान पर हम अपने अपनी नजर रखेंगे तो निश्चित रूप से ये आस्टियो परोसिस उन्हें परिशान नहीं कर पाएगा